Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं दो टॉपिक पे बात करूंगा। पहला ये है कि आपका जो N I O S D L है, डी एल एड है, वो DSSSB PRT के लिए वैलिड है या नहीं, और सेकंड आपके जो पी आर टी की Qualification है उसमें आपके फोर ऑप्शन आ रहे हैं, तो किसको कौन सा option choose करना है, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं NIOS DElEd की वैलिडिटी के बारे में। तो ये आपका एक स्कूल अलॉटमेंट का रिजल्ट है। इसमें ये जो सीरियल नंबर ट्वेंटी पे आपके कैंडिडेट हैं किशन भारद्वाज, ठीक है, इनका सिलेक्शन हुआ था 2019 की आपकी जो रिक्वायरमेंट थी पीआरटी की DSSSB की, उसमें असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए भी हुआ था, और इनके पास जो डिप्लोमा था वो NIOS ही वाला था, ठीक है। तो इससे ये बात प्रूफ होती है कि आपका जो NIOS DElEd है वो आपका DSSSB PRT के लिए वैलिड है। इसका मैं आपको देखो एक और प्रूफ दिखाता हूँ। ये आपका मैसेज है जो DSSSB की तरफ से वेरिफिकेशन कराया जाता है उसका। तो ये आपका वेरिफिकेशन का मैसेज है कि आपका जो डिप्लोमा है एलिमेंट्री एजुकेशन ओपन लर्निंग वाला, उसका जो है वेरिफिकेशन हो चुका है, जो कि आपका DSSSB ने कराया था। तो I hope अभी ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि NIOS DElEd PRT DSSSB में वैलिड है या नहीं। पहले मुझे भी सही जानकारी नहीं थी तो मैंने आपके लिए मना किया था कि NIOS DElEd PRT के लिए वैलिड नहीं है, क्योंकि नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ स्पेशल NIOS के लिए मेंशन नहीं था, और इसीलिए आपके कई स्टेट्स में ये मैटर कोर्ट भी जा चुका है, तो उसके लिए सॉरी। और अब वो ये चीज़ क्लियर हो चुकी है कि NIOS DSSSB में वैलिड है पीआरटी के लिए। अब देख लेते हैं कि जो NIOS वाले हैं वो जो आपकी Qualification है उसमें क्या choose करेंगे। तो आपका जो NIOS की जो Qualification थी जो D.El.Ed की, वो प्राइमरी के लिए और जूनियर के लिए अलग अलग थी, ठीक है, अपर प्राइमरी और प्राइमरी, ठीक है। तो ये आपका हम लोग प्राइमरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पीआरटी के लिए बात कर रहे हैं, तो हम इसकी Qualification देख लेते हैं। सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट और इंटरमीडिएट और इट्स इक्विवेलेंट विद 50% मार्क्स। इसका मतलब कि ट्वेल्थ विद 50% मार्क्स, ये इसकी जो है Qualification थी। इसके अलावा अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, पीएचडी किया है, एमए किया है, कुछ भी किया है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। इसका जो लेवल था वो ट्वेल्थ था, मतलब जो ट्वेल्थ वाले थे वो सब एलिजिबल थे, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है कि आपकी जो इसकी मिनिमम Eligibility है वो ट्वेल्थ है, ठीक है। ट्वेल्थ के अलावा कोई एक्स्ट्रा Eligibility उससे मतलब नहीं होता, Eligibility जो है वो ट्वेल्थ ही मानी जाएगी। सेकंड इसमें आया आपका एंड के बाद two year diploma in elementary education और four year bachelor of elementary education और two year diploma in education. तो ये तो आपका D.El.Ed हो गया जो टू इयर्स का किया हुआ है, ये फोर ईयर वाला इंटीग्रेटेड हो गया बी एल एड और ये डिप्लोमा इन एजुकेशन आपका डी एल एड स्पेशल वाला है, ठीक है। तो ऐसे तो बहुत ही कम लोग होंगे जो पहले से हों और जिन्होंने फिर से NIOS वाला डी एल एड किया हो, तो आई थिंक ये वाला तो कोई होगा नहीं। मोस्टली लोग जो है जो फर्स्ट कैटेगरी वाले ही हैं जिन्होंने ट्वेल्थ बेस पे जो है ग्रेजुएशन डी एल एड किया हुआ, भले ही उनकी Qualification कुछ भी हो उनसे मतलब नहीं है, ठीक है। तो इसी बेस पे मैं अब मैं आपको आके बताने वाला हूँ कि किस किस को कौन कौन सी Qualification choose करनी है। जब आप PRT के लिए जाएंगे Qualification के सेक्शन में, तो यहाँ से आपके ये one two three four five section आएंगे, 5 ऑप्शन होंगे, आपको उसमें से कोई एक चूज करना होगा, ठीक है। तो आपका जो फर्स्ट है उसमें आपका सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with two year diploma in elementary education plus C TET, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, जिन लोगों ने ट्वेल्थ प्लस डी एल एड किया हुआ है, मतलब जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद डी एल एड किया है वो इस कैटेगरी में आएंगे। अब आपके जो NIOS DElEd वाले हैं उनका जो NIOS DElEd है वो भी क्या है, ट्वेल्थ बेस पे है, वो मैंने अभी आपको बताया था Qualification में, ठीक है। भले ही आपकी Qualification कुछ भी रही हो उससे मतलब नहीं है। तो इसका मतलब है कि जो NIOS DElEd वाले हैं वो भी फर्स्ट वाला option choose करेंगे। ये मैं आपको बता रहा हूँ Qualification के अकॉर्डिंग, बाकी आपकी मर्जी, आप कुछ भी चूज करें, ठीक है। सेकंड वाला आपका ऑप्शन है, ये कुछ स्पेशल जो है परमिशन है उसके लिए है, ठीक है। ऐसे तो बहुत कम ही लोग होंगे, ये भी जो है ट्वेल्थ से ही होता है। थर्ड वाला आपका है फोर ईयर बी एल एड के लिए, आपका जो इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है उसके लिए, जिसमें आपको ग्रेजुएशन प्लस डिप्लोमा दोनों की डिग्री मिल जाती है, ठीक है। फोर्थ वाला आपका है स्पेशल एजुकेशन वालों के लिए, ठीक है, ये भी कम ही है, बहुत ही कम लोग होंगे। लास्ट में आपका है two year diploma in elementary education plus C TET plus graduate, ठीक है। ये देखिए ग्रेजुएशन, बाकी इस इन किसी में भी आपका ग्रेजुएशन नहीं था, ठीक है। केवल ये आपके जो लास्ट वाला है इसी में आपका ग्रेजुएशन है। और जो यूपी में आपका जो D L Ed B T C होता है नॉर्मली, वो आपका जो है आफ्टर ग्रेजुएशन ही होता है, उसकी जो मिनिमम Qualification है वो ग्रेजुएशन है, ठीक है। तो जो भी लोग यूपी से हैं जिन्होंने B T C D L Ed किया हुआ है, नॉर्मल वाला NIOS वाला नहीं, वो सभी जो है आपका ये लास्ट वाला option choose करेंगे, ठीक है। तो इस इन टोटल फाइव में से आपके जो है फोर, थ्री हैं इंपॉर्टेंट, बाकी दो हैं वो तो बहुत ही कम होते हैं। तो सबसे पहला वाला है वो जिन्होंने ट्वेल्थ बेस पे अपना डिप्लोमा किया है उनके लिए है, और NIOS वालों के लिए भी है। फिर आपका ये थर्ड वाला वो बी एल एड वालों के लिए है जिन्होंने फोर ईयर वाला इंटीग्रेटेड कोर्स किया हुआ है। और लास्ट वाला है जो नॉर्मली हम लोग कर रहे हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन के बेस पे किया है, फॉर एग्जांपल यूपी के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए, ठीक है। तो I hope आपकी NIOS DElEd से रिलेटेड जो कन्फ्यूजन थी वो दूर हो गई होगी, और इसमें आपको कौन-कौन से option choose करना है वो भी आपकी कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, और अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।